तो इस वीडियो में बात करने वाले पॉलीकैब इंडिया के बारे में, जहां पे आपको छह प्रतिशत का फॉल देखने को मिल रहा है सडनली मार्केट के अंदर। तो यहां पर पॉलीकैब कर क्या रहा था? पॉलीकैब था ऑन सेवंथ ऑफ ब्रेकआउट, ठीक है, ये इतना बड़ा जो चैनल बना हुआ था, पिछले एक साल से उसके ब्रेकआउट के लिए स्टॉक यहां पर खड़ा था। 2800 के ऊपर अगर ये ब्रेकआउट हो जाता ऑक्साइड तो हमें 3000 से 35 साल तक के लेवल देखने को मिलते ऑक्साइड, लेकिन उसको इतना इजीली कोई भी स्टॉक जो है वो ब्रेकआउट नहीं देता और जितना बड़ा चैनल होता है उतना ही ज़्यादा टाइम लगता है ब्रेकआउट आने में। ठीक है, तो ये बहुत ही लंबा चैनल है तो इसका ब्रेकआउट इतना इजीली नहीं आएगा। ने exactly from breakout level itself हमें एक बहुत बड़ा सेल ऑफ देखने को मिल रहा है। अगर आप यहाँ पर वॉल्यूम्स देखो तो वॉल्यूम्स भी क्लियर करने में काफ़ी ज़्यादा हाइट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसका मतलब क्लियर कट है कि ऑक्साइड अभी भी जो सेलर है वो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है। ये स्टॉक को इतनी आसानी से वो ऊपर नहीं जाने देंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखकर चल रही है। अभी तो सर यहाँ से रिजेक्शन आया तो डाउन साइड में कान तक फॉ देखने को मिल सकता है। तो पहला टारगेट डाउन साइड में चौबीस दो हज़ार चार सौ के नीचे निकलता है तो टारगेट आपका 2200, ठीक है। बाय हम करेंगे यहाँ पर 2400 के आसपास या तो 2200 के आसपास 2400 से रिवर्सल दिखता है। बाइक करो अंदर साइड जो आपका टारगेट रहेगा वो रहेगा 28 होगा। 2400 से स्टॉक ब्रेक डाउन देता है तो 22 2200 तक आप यहाँ पर एक शॉर्ट से इनिशिएट कर सकते हो। यही हमारी स्टडी जो कि बेस्ट बी लेवल, कौन सा बेस्ट बी लेवल है यहाँ पर 2200 का। अगर वापस से आपको बाई चांस पॉलिसी आप 2200 के आसपास मिलता है तो डेफिनेटली आपको वहाँ पर एक कंप्लीट कर लेना चाहिए। काफ़ी बढ़िया वॉल्यूम के साथ दोस्तों यहाँ पर मैं रिजेक्शन देखने को मिला है, तो ऑर्डर डाउन साइड में कुछ जो टारगेट से हमारे वो डेफिनेटली यहाँ पर ओपन जरूर होंगे। तो दूसरी ओर हम यही करते। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब जरूर लेना।